आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। CUET Result को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लोगों का CUET UG का रिजल्ट कब तक जारी होगा। देखिए, आप लोगों का जो रिजल्ट है ना, 30 तक जारी होने वाला था, लेकिन अभी तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आया है। आप लोग देख सकते हैं इस अपडेट में साफ साफ बोला गया है कि CUET UG का नतीजा फिलहाल टला, दोबारा जांच के बाद ही जारी होगा रिजल्ट। मतलब बात को समझो, पहले जैसे कि बोला गया था कि 30 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन अभी तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आया है। एक्चुअल में CUET का जो एग्ज़ाम है ना, इसको भी एनटीए ही कंडक्ट कराती है और एनटीए के साथ अभी अच्छा खासा स्कैम चल रहा है भाई। जो आपका नीट का जो एग्ज़ाम है ना, नीट का जो एग्ज़ाम है, डॉक्टर वाला जो एग्ज़ाम होता है, उसमें अच्छा खासा स्कैम हो गया है। अब दोष किसका है इसके ऊपर अभी हम लोग बात नहीं करेंगे। अभी हम लोग बात करेंगे जो आपका CUET UG का जो रिजल्ट है, मतलब इसमें अभी ये बोला जा रहा है कि सबसे पहले और एक बार कॉपी हो या फिर आपने जो एग्ज़ाम दिया है उसका दोबारा से जांच होगा, उसके बाद आप लोगों का रिजल्ट जारी करेगा। मतलब आप ये समझो कि आप लोगों का जो रिजल्ट है अभी आने में थोड़ा समय लगेगा। एनटीए हर पहलू से कर रहा जांच, अभी हफ्ते भर का लग सकता है समय, ठीक है। मतलब आप ये देख लो कि आप लोगों का ना एक सप्ताह के आसपास अभी भी समय लग सकता है, ठीक है। तो 30 तारीख को जैसे आप लोगों का रिजल्ट आना था, 30 को नहीं आया। अब आप मान के चलो कि वही आपका 7-8 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आने का संभावना है। अब देखो ये होगा कि नहीं होगा, ये तो अब एनटीए के ऊपर डिपेंड करता है। अब एक सप्ताह भर का बात अगर हम लोग करें तो 30 तारीख को आना था, नहीं आया, तो 7-8 दिन और आप लोग यहाँ पर इंक्लूड कर लो, मतलब 7-8 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है। 7 को ऐसे संडे है, अगर देखो आता है तो सही है, नहीं तो आठ, 8 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है। अब देखो भाई, जैसे CUET का रिजल्ट नहीं आया है ना, तो फिर आपका यहाँ पर यूजी में यानी कि ग्रेजुएशन में एडमिशन भी नहीं हो रहा है। आप यहाँ पर कंप्लीट अपडेट को देख सकते हो। कंप्लीट अपडेट क्या है? कंप्लीट अपडेट यहाँ पर है कि CUET UG 2024 का नतीजा फिलहाल टल गया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए ने पहली बार यह परीक्षा हाइब्रिड मोड में करवाई थी और नीट यूजी विवाद के मद्देनज़र नतीजे में किसी तरह की चूक नहीं होने देना चाहता। मतलब देखो, जो मेडिकल वाला जो एनटीए में है ना, एनटीए में बहुत बड़ा स्कैम हुआ है, तो एनटीए अब ये चाह रहा है कि भाई एक तो अभी हम लोग परेशान है और दोबारा से परेशानी हमारे साथ ना हो, इसलिए परीक्षा परिणाम और मेरिट की कई स्तर पर जांच के बाद ही स्कोर लिस्ट जारी की जाएगी। CUET UG का नतीजा 30 जून को जारी होना था, हालांकि यह संभावित तिथि थी। वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक एनटीए के विषय विशेषज्ञ सभी विषयों की हर स्तर पर गहन जांच कर रहे हैं ताकि किसी भी प्रकार का कोई यहां पर गलती ना हो, ठीक है, क्योंकि अभी एनटीए लपेटे में है और यहां पर भी अगर कुछ दिक्कत होता तो फिर से ये लपेटे में आ जाएंगे, ताकि चूक की कोई गुंजाइश न रहे। संभावना जताई जा रही है कि नतीजा जारी होने में अभी एक हफ्ते का समय लग सकता है, यानी 7-8 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है। ये संभावित तिथि मैं आपको बता रहा हूँ, 7-8 तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है।
नीट यूजी 2024 की तरह सीयूईटी यूजी के 15 मुख्य विषयों की परीक्षा पहली बार पेन पेपर आधार पर हुई थी, जबकि अन्य विषयों की कंप्यूटर आधारित थी। ठीक है, मतलब इस साल आप लोगों का पेन मतलब ऑफलाइन एग्जाम भी हुआ है, ऑनलाइन एग्जाम भी हुआ है। इससे पहले सीयूईटी यूजी पूरी तरह कंप्यूटर आधारित परीक्षा होती थी। सूत्रों के मुताबिक गहन विश्लेषण के बाद ही आंसर की जारी की जाएगी। इससे इसके छात्र अपनी आपत्ति दर्ज करा सकेंगे, इसके बाद ही नतीजा जारी होगा। माने पहले देखो आपको यहाँ पर आंसर की मिल जाएगा, उसके बाद रिजल्ट वगैरह मिलेगा, जिससे किसी भी प्रकार का कोई यहाँ पर प्रॉब्लम दिक्कत ना हो। ठीक है, आगे आप देख सकते हो यहाँ पर आ, मतलब एक्चुअल में देखा जाए तो भाई एडमिशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रहा है और पूरा जो यहाँ पर अपडेट है उसी पर बेस्ड है, कुछ इसी प्रकार से यहाँ पर आपका अपडेट रहा। आप देख सकते हो पूरा जो अपडेट है, मतलब अभी आप ये मान के चलो कि आप लोगों का जो रिजल्ट है सात आठ तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आने का चांस है। तो बस अभी आप थोड़ा इंतजार करो, और ये भी आपका एक संभावित तिथि है। ठीक है, एक हम लोग एक अनुमान लगा रहे हैं कि इस डेट तक आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है, जो इस पेपर के माध्यम से बताया गया है। किसी भी प्रकार का कुछ भी जानकारी हो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा। एनडीए का स्कोर कार्ड कैसे होता है, मेरिट लिस्ट कैसे बनता है, रैंक के हिसाब से किस प्रकार से आप लोगों को एडमिशन मिलेगा, इसको लेकर मैं एक बहुत ही जल्द वीडियो बनाने वाला हूँ। हो सके रिजल्ट आने से पहले भी एक वीडियो मिल जाएगा और रिजल्ट आने के बाद भी एक वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।